सावनेर थाना अंतर्गत हेटी नंदाजी बाबा निवासी तांत्रिक बाबा ने आबरू लूटने की घटना उजागर हुई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार फरियादी के भांजी की तबीयत हमेशा खराब रहने के कारण उसका इलाज तांत्रिक द्वारा कराने की सलाह पहले पास सावनेर निवासी युवराज धनराज सोनटक्के 40 ने पीड़िता के मामा को देकर हेटी निवासी मनोहर मारुति कूल्हे 55 के निवास स्थान तीन मई को दोपहर करीब दो बजे ले जाया गया, जहां पीड़िता के सर पर कपूर, नींबू आदि रखकर कमर आदि में धागे गंडे बांध तांत्रिक तरह से इलाज शुरू किया। इलाज के पश्चात फरियादी और उसके पति को बताया कि पीड़िता के आगे के इलाज हेतु इसे यहीं रहने दे ताकि तबीयत बिगड़ने पर तुरंत इलाज हो सके। ऐसे दोनों आरोपियों के झांसे में पड़कर फरियादी और उसका पति पीड़िता को वहीं छोड़कर अपने घर वापस आ गए। वहीं रात करीब नौ बजे फरियादी का पति और भांजा तांत्रिक मनोहर कोल्हे के निवास स्थान पहुंचे और बंद दरवाजा खटखटाया तो अर्धनग्न अवस्था में तांत्रिक ने दरवाजा खोल दूसरे दरवाजे से दोनों अपराधी भाग खड़े हुए। फरियादी के पीड़ित भांजी से पूछताछ करने पर उसने बताया कि तंत्र विधा के नाम पर आरोपी युवराज सोनटक्के ने उसके साथ जबरन लैंगिक संबंध बनाते हुए संभोग किया। वहीं आरोपी क्रमांक दो तांत्रिक मनोहर कूले भी उससे छेड़छाड़ कर जबरदस्ती करने की जानकारी दी, जिसके चलते पीड़िता की फरियादी मामा की रिपोर्ट पर सामने पुलिस ने दोनों ही आरोपियों के विरोध में धारा तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ छिहत्तर जे, तीन सौ छिहत्तर एल, तीन सौ चौवन ए, चौंतीस भादवी कलम चार आठ नौ का नौ गा दस बाल लैंगिक संरक्षण अधिनियम 2012 सह कलम तीन महाराष्ट्र नरबली और अन्य अनिष्ट अघोरी प्रथा जादू टोना उच्चाटन अधिनियम 2013 अनुसार मामला दर्ज कर उप विभागीय पुलिस अधिकारी अजय चांदखेड़े के मार्गदर्शन में थानेदार मारुति मुलुक मामले की जांच कर रहे हैं। सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।